नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है विजय कुमार, आप देख रहे हैं ComicsPitara चैनल को। तो चलिए दोस्तों, raj comics में जंगल के जल्लाद कोबी और डोगा का टू इन वन विशेषांक को शुरू करते हैं, जिसका नाम है Ek myan do talwaren। और ये कॉमिक्स कोबी भाई का दूसरा भाग है। जिन्होंने इसके पहले भाग को नहीं पढ़ा है वो प्लीज़ हमारे चैनल पर विजिट करें, वहाँ पर आपको प्लेलिस्ट वाले सेक्शन में इसका पहला पार्ट मिल जाएगा और आप इसे पढ़ सकते हैं। तो चलिए इसकी शानदार स्टोरी को हम शुरू करते हैं। तो आप देख सकते हैं इसका कवर पृष्ठ जो कि कुछ इस तरह का है। ओके, जंगल में एक से बढ़कर एक हिंसक एवं खूंखार जंगली जानवर बसते हैं। जंगली और भूखे आदमखोर जंगलियों से भरा है जंगल। जल्लादों की इस भरी धरती में आने का मतलब है कदम कदम पर मौत से सामना। लेकिन सबसे बड़ा हिंसक है कोबी, जिसकी एक दहाड़ से जिंदगी सांसें लेना भूल जाती है, सहम जाता है पूरा जंगल। जंगल में आने के बाद जो बन गया है जंगल का जल्लाद। इंसानों का भेष धरे शहरों में भी बसते हैं हिंसक, खूंखार, खूनी एवं दरिंदे जानवर। ये कत्ल करते हैं इंसानियत का, हैवानियत जिनकी पेशा है, कानून जिनकी ठोकर में है और दरिंदगी जिनकी नस नस में। लेकिन इनसे भी बड़ा दरिंदा है, इनसे भी बड़ा जल्लाद है, जिसकी मासूम आंखों ने बचपन से लेकर आज तक इतने कत्ल देखे, इतनी दरिंदगी देखी, इतना खून एवं अत्याचार देखा कि उसके सीने में दबा इंसान मर गया। और जो जागा वो था डोगा, मुंबई की बदनाम एवं काली अपराध की दुनिया का जल्लाद डोगा। अपराध की दुनिया के बाप बन बैठे अपराधियों के गले काटने को ये बन गया था मुंबई का बाप। असम के इस शोले को अपने असीम प्यार के छींटों से ठंडा कर रखा था जेन ने, जो कोबी की पत्नी थी। मगर एक दिन वो छींटे ओस की बूंदों की तरह भाप बनकर उड़ गई। कोबी का दिल टूट गया। गम, अपमान, गुस्से एवं ईर्ष्या की आग में जलते हुए कोबी को बरगलाया जंगल में पहुंचे एक माफिया बॉस ने और मुंबई लाकर उसे बना दिया मुंबई के अपराधियों का बाप। एक अपराध का रक्षक, एक न्याय का रक्षक। एक कानून को काटेगा, दूसरा कानून काटने वाले को काटेगा। अब होगा टकराव दो जल्लादों का, क्योंकि अब है एक म्यान दो तलवारें। संजय गुप्ता की पेशकश।
मुंबई का हर छोटा बड़ा गैंग चाहता है मुंबई माफिया का चीफ बनना, लेकिन बड़ी प्रतिद्वंदिता है बुढ़ा भाई की कोबी ऑर्गेनाइजेशन और बड़ा भाई छोटा भाई की किंग ऑर्गेनाइजेशन के बीच। हफ्ता बाप को हफ्ता मांगता है, क्या देता है ना हफ्ता बाप? अपन तेरे को हफ्ता देता है ना? ए, पैसे हाथ में क्यों नहीं रखेला तूने? हफ्ता बाप का टाइम खोटी करता है। चीर दूं क्या तेरी अतड़ियां? गलती हो गई हफ्ता बाप। तो गलती की सजा भुगत, डबल हफ्ता डाल। उफ उफ, मैंने सुन लिया। पेटी माल से भर गई है हफ्ता भाई। तो सूरज डूबने से पहले इसे बड़ा भाई के पास पहुंचाओ। पेटी बुढ़ा भाई के पास जाएगी हफ्ता बाप, और तू हड्डी तोड़े के हाथों सीधे यमराज के पास। अपन बाप है हड्डी तोड़े, हफ्ते का भी और तुम सबका भी। यमराज के घर अपन तुमको भेजेगा। धाड़। कोबी भाई के आदमियों से बात करने की तमीज सीख। मुंबई आकर ये तमीज़ तो तू भी भूल गया है कि ये जंगल नहीं, इंसानों की बस्ती है, जहां अपराधियों के लिए अगर कोई जगह है तो वो है जेल। हम धाड़। और मैं नहीं चाहता कि तू वहां जाए, मैं तुझे वापस असम भेजूंगा तेरे जंगल में। उफ, क्यों? मुंबई क्या तेरे बाप की है डोगा? अब कोबी मुंबई में रहेगा, मुंबई का बाप बनकर। मुंबई का बाप मैं हूं। अच्छा, तू मेरे कदमों की खाक भी नहीं। कोबी भाई अपने आदमियों के साथ वापस लौट गया। कोबी भाई बड़ा भाई अपने इस शिकस्त पर बौखला उठेगा और डोगा भी पता नहीं कहाँ जाकर गिरेगा। वाह, क्या पटकेला है कोबी भाई ने। गनीमत थी डोगा को ये पटकी समुद्र की सतह पर पड़ी थी। उसे और समझाना होगा गुलूब, मैं उसे कोई भी भाई नहीं बनने दूंगा। डोगा और कोबी के बीच पटकनियों की संभावना बढ़ती जा रही थी। बड़ा भाई और बुढ़ा भाई के बीच भी पटकनियाँ जारी थी। बुढ़ा भाई धीरे धीरे मुंबई माफिया पर अपनी पकड़ मजबूत करता चला जा रहा है गटिया। अगर यही हाल रहा तो हमारी गुडविल खत्म हो जाएगी और हम कटोरे थाम कर सड़क के चौराहे पर भीख मांगते नजर आएंगे। ऐसी नौबत नहीं आने देंगे बड़ा भाई। मुझे भी इस बात की तसल्ली है, लेकिन मैं चाहता हूं कि पहले किसी तरह छोटा भाई को जेल से बाहर निकालूं। क्रिन क्रिन, एक मिनट।
फ़ोन बुढ़ा भाई का था। तो, तो, तुम तुम्हारी ज़िंदगी के बहुत थोड़े दिन ही रह गए हैं बुढ़ा भाई। सोच लो बड़ा भाई, अगर फ़िलहाल मुझे मौत आ गई तो तुम्हारी मुश्किलें बढ़ जाएंगी, क्योंकि इस वक्त मैं तुम्हारी एक बहुत बड़ी मुश्किल को आसान कर सकता हूँ। मौत ही मेरी उन मुश्किलों को ख़त्म करने का सबसे आसान रास्ता है, तुम्हारी मौत। हाँ, लेकिन उस सूरत में तुम अपने छोटे भाई को जेल से बाहर निकलवाने का सपना पूरा नहीं कर पाओगे, जिसकी मैं तुम्हें गारंटी दे सकता हूँ। तुम चाहो तो वो आज रात ही तुम्हारे सामने हो सकता है। क्या बक रहे हो तुम? मेरे दुश्मन होकर ऐसा भला काम क्यों करोगे? पैसे के अलावा सब हमारे दुश्मन हैं बड़ा भाई, ये भला काम भी मैं पैसे के लिए करूँगा। बोलो, दो करोड़ में सौदा सौदा तय करते हो अपने भाई की आज़ादी? सिर्फ हाँ या ना बोलो। अगर तुम ये कर सकते हो तो मुझे यह सौदा मंजूर है, क्योंकि तुमसे हमारी दुश्मनी एक तरफ और सौदा एक तरफ, तो फिर समझो तुम्हारा भाई जेल से बाहर आ गया। <laughs> फ़ोन डिस्कनेक्ट हो गया। पागल हो गया है क्या बुढ़ा भाई? कहता है मैं दो करोड़ खर्च करूं तो वो छोटा भाई को जेल से भगा सकता है। वो ठीक कह रहा है, रुपए कभी कभी पाँव का काम भी करते हैं। दो करोड़ में छोटा भाई की रिहाई का सौदा बुरा तो नहीं है बड़ा भाई, लेकिन हमें सावधान रहना होगा। पता नहीं बुढ़ा भाई किस खुरापात के चक्कर में है। इस सौदे की नाकामी में भी मेरा फ़ायदा होगा, क्योंकि जेल ब्रेक की कोशिश करने वाला बुढ़ा भाई के पीछे पुलिस हाथ धोकर पड़ जाएगी। और देखना ये भी तो है कि वो इस इस काम को करेगा किस तरह। इधर बुढ़ा भाई के चेहरे पर चमक बढ़ गई थी। सौदा हो गया है टाइगर। बेचारा बड़ा भाई हैरान परेशान होगा कि मैं ये काम करूँगा कैसे। उसे नहीं पता कि बुढ़ा ऑर्गेनाइजेशन अब कोबी ऑर्गेनाइजेशन बन चुकी है, जिसके लिए अब कुछ भी असंभव नहीं। हिक, बेवफा निकली, पति का साथ छोड़ गई। अच्छा हुआ मैंने उसे मार डाला। हिक, ये क्या बड़बड़ कर रहा है? टाइगर, वो चीफ है, अदब से संबोधित करो उसे। शायद प्यार में धोखा खाया है उसने। सॉरी बुढ़ा भाई। हिक, बुढ़ा भाई उसे क्या कहते हैं, ब, ब, बड़ी मज़ेदार चीज़ है, सब कुछ मस्त सा लग रहा है। गुलुप गुलुप। बस को भी अब और ज़्यादा पियोगे तो नशा बढ़ जाएगा और फिर तुम काम नहीं कर पाओगे। आओ मैं तुम्हें बता दूं कि जो काम अब तुम्हें करना है वो तुम किस तरह करोगे। टाइगर, तुम लोग भी सुन लो, क्योंकि तुम्हें भी कोबी के साथ, कोबी भाई के साथ जाना है।
टाइगर की आंखों में गद्दारी का खून उतरा हुआ था। कोबी के रहते संगठन की चीफ की कुर्सी हमें नहीं मिल सकती स्वीटी, और जब तक ऐसा हो नहीं जाता मैं शर्ट नहीं पहनूंगा। हमारी ऑर्गेनाइजेशन का नाम हम तीनों में से किसी के नाम पर होगा, या तो टाइगर, या तो स्वीटी, या फिर जल्लाद। सौगंध लेते वक्त चाणक्य ने बाल खोले थे और तुमने अपनी शर्ट, लेकिन ये होगा कैसे? मुझे तो उस राक्षस की शक्ल देखकर ही पसीना छूट जाता है। आज ही होगा स्वीटी, आज वो जेल ब्रेक करेगा और हम उसकी खोपड़ी। फिलहाल जेल के सिक्योरिटी टावर पर मौजूद दोनों गार्ड्स को सपने में भी उम्मीद नहीं थी कि कोई कोई चीज़ बिना सीढ़ियों के भी उन तक पहुंच ही सकती है। उन तक सिर्फ पहुंच ही सकती है, बल्कि उन्हें या उनकी मशीन गन को बोलने का कोई भी अवसर दिए बिना उफ नीचे भी पटक सकती है। कोबी भाई राजा है, कोबी भाई देवता है। हिक, तुम सब ऐसे ही उसके पाँव में पड़ोगे। हिक, आह, तुम इधर ही रहना बाप, अपुन अभी हिक छोटा भाई को लेकर आता हूँ, फिर तुम्हें वापस ऊपर तुम्हारी जगह पर पहुँचा दूंगा। हिक, क्योंकि बुड्ढा भाई ने कहा था कि जब मैं सिक्योरिटी टावर से धनाधन गोलियां चलाऊंगा तो जेल का सारा स्टाफ फौरन बाहर आ जाएगा और मैं उनसे आसानी से निपट पाऊंगा। मुंबई सेंट्रल जेल के इतिहास में शायद ऐसा अभूतपूर्व हंगामा पहले कभी नहीं हुआ होगा। सर, सर, सिक्योरिटी टावर से गोलियां चल रही है। ताबड़तोड़ चलती गोलियां एकाएक चलनी बंद हो गई, लेकिन तब तक लगभग सारा स्टाफ बाहर आकर अपनी पोजीशन ले चुका था। शायद मशीन गन में गोलियां खत्म हो चुकी है। गोलियां कौन चला रहा था? टावर पर तो कोई नज़र नहीं आ रहा। कोई ऊपर जाकर देखो। ऊपर जाना है, मैं पहुंचा देता हूँ। ओह गॉड, ये क्या बला है? गोलियां इसी ने चलाई होगी। ये तो कोई राक्षस है। नहीं, इसके चेहरे पर मुखौटा है। मुखौटा तो तुम इंसान लोग लगाते हो, वहाँ जंगल में भेड़िया लगाता है, जेन लगाती है। इंसानियत पर धोखेबाजी का मुखौटा। मेरा चेहरा असली है, ले नोच कर देख। असली है ना? गोली चलाओ। अरे इसकी तो पूंछ भी है जो लंबी हो, हो जाती है। उफ, पूंछ वाला राक्षस, ये किसी दूसरे ग्रह से आया प्राणी है। छोटा भाई कहाँ है? ज, ज, जेल में। जेल में कहाँ है? तो मैं भी वहाँ जाता हूँ।
को, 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 कोई आ, अंदर जाकर खतरे का सायरन बजाओ। आ, वो, वो हमारे थोबड़ों पर बारह बजा गया है। अब सायरन बजाने अंदर उसके पीछे कौन जाएगा सर? बैरकों में बंद कैदियों के चेहरे पर फांसी से भी ज़्यादा दहशत पैदा हुई थी जब उन्होंने कोबी को देखा। जल्दी बोलो, तुम में से छोटा भाई कौन है? छोटा भाई? ये छोटा भाई को ख़त्म करने आया है। ए, ख़त्म करने नहीं, मैं कोबी भाई हूँ, उसे छुड़ाने आया हूँ। बैरक का जंगला ही उखाड़ दिया। छुड़ाने छुड़ाने। अपुन अपुन छोटा भाई है कोबी भाई, अपुन है छोटा भाई, अपुन अपुन है छोटा भाई। ये झूठ बोलता है, मैं छोटा भाई हूँ। ओए चुप, ओए खोती दिया, ओए खोती दिया, मैं वा छोटा भाई। ओए कोबी, ओए छेती इधर आ। इस कहानी को यहीं समाप्त करते हैं। इसके आगे कहानी पढ़ेंगे इसके पार्ट टू में। तो मिलते हैं इसके दूसरे पार्ट में। तब तक के लिए बाय। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक शेयर कमेंट ज़रूर कर देना। चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर ऑल नोटिफिकेशन को सेलेक्ट ज़रूर कर लेना। Thanks for watching my videos.